आगे राजस्थान की बात कर ली, अब बात करते हैं मध्य प्रदेश की। सबसे हॉट और high profile seat Chhindwara. Chhindwara Kamalnath का गढ़, congress के लिए मजबूत किला। kamal nath परिवार यहां पर बसा हुआ है। kamal nath परिवार का प्रभाव छिंदवाड़ा के हर हिस्से पर देखा जा सकता है, क्योंकि यहां से सबसे ज्यादा नाथ परिवार के सदस्य ही चुनाव जीतकर दिल्ली पहुंचे हैं। कभी kamal nath तो कभी उनकी पत्नी यहाँ चुनाव जीती हैं। kamal nath के बेटे यहाँ से दो बार चुनाव जीते हैं और तीसरी बार मैदान में हैं। उधर bjp ने विवेक बंटी साहू को मैदान में उतारा है, जो विधानसभा चुनाव हारे थे। छिंदवाड़ा का वोटिंग ट्रेंड क्या कहता है, आइए वो देखते हैं बड़ी स्क्रीन पर। दिखाइए छिंदवाड़ा का वोटिंग ट्रेंड। ये है 2004 में पैंसठ दशमलव नौ दो प्रतिशत यहाँ पर वोटिंग हुई थी। 2009 में इकहत्तर दशमलव आठ पांच परसेंट यहाँ पर वोटिंग हुई थी। 14 में अठहत्तर दशमलव नौ नौ परसेंट वोटिंग हुई थी। 19 में बयासी दशमलव चार दो प्रतिशत यहाँ वोटर्स टर्नआउट हुआ था और 24 में उनासी दशमलव आठ तीन प्रतिशत यहाँ पर वोटर्स का टर्नआउट देखने को मिला था। अब वोट शेयर क्या कहता है, कमल के पास गए बत्तीस दशमलव चार पांच प्रतिशत दो हजार चार में, पंजे के पास गए यानी कि congress के पास गए चालीस दशमलव आठ नौ प्रतिशत, अंतर रहा आठ दशमलव चार चार प्रतिशत का। 2009 की बात करते हैं, 34.79% रहा bjp के पास, congress के पास रहा 49.41%, अंतर रहा चौदह दशमलव छह दो प्रतिशत। चौदह की बात करते हैं, चालीस दशमलव शून्य एक प्रतिशत वोट शेयर रहा bjp को, congress को मिला पचास दशमलव पांच चार प्रतिशत, अंतर रहा दस दशमलव पांच तीन प्रतिशत का। 19 में congress, अ, bjp के पास गया चवालीस दशमलव शून्य पांच प्रतिशत, congress को मिला 47.06%, अंतर रहा तीन दशमलव शून्य एक प्रतिशत का। ये वोट शेयर का हमने आपको बताया। अब बात करते हैं मार्जिन की। 2004 में congress जीती 63,708, तिरसठ हजार सात सौ आठ वोटों का अंतर रहा। 2009 में एक लाख इक्कीस हजार रहा congress, 14 में एक लाख सोलह हजार, 2019 में सैंतीस हजार छह सौ छत्तीस। जी हाँ, उन-, उन्नीस में ये आंकड़ा सिमट गया था, बहुत कम हो गया था, इसीलिए bjp लगातार कह रहे थे कि हम इस सीट को भी अपने पाले में लेकर रहेंगे। होता है नहीं, देखना होगा। kamal nath 4 में सांसद बने थे, 9 में सांसद बने थे, 2014 में Nakul Nath, 19 में Nakul Nath और अब 24 में कौन होता है, यही सब गेस वर्क कर रहे हैं। bjp ने अपनी पूरी मशीनरी यहां पर लगा दी थी, congress ने ये कहा था, लेकिन क्या वाकई ऐसा होता है? ट्रेंड देख लेते हैं एक बार।
bjp कुल चुनाव जो हुए थे वो 18 चुनाव छिंदवाड़ा में अब तक हो चुके हैं लोकसभा के, जिसमें से congress 17 बार congress का सांसद यहां से चुना गया है, लेकिन सिर्फ एक बार 1977 में सुंदरलाल पटवा यहां से जीत कर आने में कामयाब रहे थे। जाति समीकरण आपको समझा रहे हैं। एससी जो वर्ग है ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत, एसटी छत्तीस दशमलव दो प्रतिशत, मुस्लिम चार दशमलव सात प्रतिशत। ये जातिगत कैलकुलेशन है छिंदवाड़ा सीट की। मुकाबला किसके बीच हुआ है इस बार? Nakul Nath congress से, विवेक बंटी साहू bjp से। विधानसभा चुनाव हारे विवेक बंटी साहू, लेकिन bjp ने छिंदवाड़ा सीट पर विवेक बंटी साहू पर ही विश्वास दिखाया, भरोसा दिखाया, इसलिए मैदान में उतारा। दो खास मेहमान छिंदवाड़ा इस हाई प्रोफाइल सीट पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं। शिवम मेहता हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, सरमन नगेले जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है। सरमन नगेले जी, यही सवाल लेकर आपके पास आती हूँ सर।
जी बताइए अपर्णा जी।
सर, यही सवाल मेरा कि Kamal nath के गढ़ में bjp ने जिस तरह से प्रचार प्रसार किया, हमने देखा बड़ी संख्या में kamal nath के करीबी शामिल हो जाते हैं bjp के अंदर, लेकिन क्या ये तमाम प्रयास लग रहा है कि सार्थक हो पाएंगे? सुंदरलाल पटवा वाला इतिहास दोहरा पाएंगे विवेक लाल, विवेक बंटी साहू?
देखिए अपर्णा जी, जहां तक मेरी जो राजनीतिक समझ है वो पिछले 30-35 साल से मैं भी जर्नलिज्म में हूँ, इसमें पूरी तरीके से शंका है कि ऐसा हो पाएगा 77 वाला, क्योंकि मैं आपको बताऊं स्वयं Kamal nath जी ने, मैं थोड़ा संदर्भ दे दूं, ये कहा है क्योंकि छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र आदिवासी बाहुल्य लोकसभा क्षेत्र है और Kamal nath जी ने लगभग 45 वर्ष अपने पूरे।